इस दुनिया में आज भी बहुत से वीरान मंदिर मोजुद है जो अपने अद्भुत रहसों के लिए जानी जाते है जिनका निर्मान हजारों साल पहले हुआ था पर आज भी ये मंदिर अपने अंदर बहुत से रहसों छुपाए बेठे है आज हम जिन मंदिरों की बात करने वाले है उनमें एक मंदिर इतना रहसमय है कि वहां रखी देवी की मूर्ती कुछ समय के लिए गायब हो जाती है और एक मंदिर दिन में दो बार समुंदर के अंदर डूब जाता है तो चल ये बिना देर के शुरू करते है करने माता मंदिर राजस्तान हमारी पहली मंजिर ह कहा जाता है इस मंदिर में करीब 25,000 से जादा काले चुहे रहते हैं जीने भक्त पवित्र मानते हैं यहां के चुहे भक्तों को नुकसान नहीं पहुचाते बनकि इन्हें देवी का अशिरवाद माना जाता है इसा कहा जाता है कि यदि आपको यहां एक सपेच चुहा दिख जाए तो यह अत्यंत शुब संकित होता है कामक्खे देवी मंदिर आसाम दुसरा मंदिर है आसाम का कामक्खे देवी मंदिर यह मंदिर तांत्रे क्रियाओं के लिए और रहसमे परंपराओं के लिए प्रसिद्ध है यहां पर हर साल जून के मेहने में मेला मनाया जाता है ज जोथे दिन विशेश पुजा के साथ मंदिर के दरवाजे खोले जाते हैं, मेगला देवी मंदिर केरल, तिसरा रहसे मैं मंदिर केरल के वाइनर जिले में स्तीत है, यह मंदिर साल में केवल एक बार ही खुलता है, इस दिन यहाँ विशेश पुजा आर्चना होती है, और श्र बेश्वर महादेव मंदिर गुजरात, चोथा रसमय मंदिर गुजरात में स्तीत है, यह मंदिर समुंदर के किनारे स्तीत है, और दिन में लगबग दो बार समुंदर की लहरों के कारण जलमग न हो जाता है, जब लहरे पीछे हटती है तो सिवलिंग फिर से परकट हो जाता ह ये अद्भुत दुरुष यहां आने वाले भक्तों को मत्रमुक्त कर देता है केलाश मंदिर एरोला महाराश्ट्र पाच्वा और आखरी रहस्में मंदिर है महाराश्ट्र के एलोरा में स्तीत केलाश मंदिर ये मंदिर एक चट्टान को काट कर बनाया गया है और इसका निर्मान केसे किया गया ही यह आज तक रहस्य बना हुआ है वजनानिकों का मानना है कि इस मंदिर को बनाने के लिए हजार उटन पत्थर निकाले गए होंगे लेकिन यह कम प्राचिंग काल में केसे संबव हुआ होगा यह कोई नहीं जानता इस मंदिर की वास्तुक करना मत भूलिएगा और इसे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब भी कर सकते ही मिलते हैं अगली वीडियो में